नमस्कार। मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति हमेशा सुख और दुख में मजबूत रहता है। वह न तो दुख में टूटता है न सुख में उछलता है। ये मानसिक रूप से जो मजबूत व्यक्ति होते हैं ना, उनके अंदर ऐसी क्या क्वालिटीज होती है, ऐसी क्या खूबी होती है जो दूसरे लोगों को वो अट्रैक्ट करते हैं और किसी भी परिस्थिति में, किसी भी सिचुएशन में वो घबराते नहीं है, हिम्मत से, धैर्य से काम लेते हैं। आखिर उन मानसिक रूप से मजबूत लोगों में ऐसी क्या विशेषता है जो अपन देखेंगे। नंबर 1, हर चीज में वो पॉजिटिव एस्पेक्ट देखते हैं। कोई भी वर्क लेंगे, कोई भी कार्य लेंगे तो सबसे पहले उसमें पॉजिटिव चीज देखेंगे कि इसमें पॉजिटिव थॉट क्या है। वो किसी चीज में बिटते ही नेगेटिव थॉट नहीं देखेंगे, वो हमेशा पॉजिटिव एस्पेक्ट की बात करेंगे। नकारात्मक नुकसान की बातें भी देखेंगे, लेकिन बाद में पहले उसके बारे में पॉजिटिव सोचेंगे। अगर आप किसी को लेकर शुरुआत में नेगेटिव सोच लेते हो ना, तो आपके दिमाग में नेगेटिव नेगेटिव बातें घर कर जाती है। फिर बाद में पॉजिटिव लेते हो तो उतना वो पॉजिटिव आपके माइंड में बैठ नहीं पाता है जितना नेगेटिव बैठ जाता। तो सबसे पहले पॉजिटिव एस्पेक्ट अपने माइंड में बैठा है किसी भी चीज को लेकर, उसके बाद उसकी नेगेटिव बातें लें, तो फिर आप उसका सही आकलन कर पाओगे। मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति हमेशा वो काम करते जिनसे उनको खुशी मिलती है। वो कोई भी काम करते तो बेमन से नहीं करते, किसी को खुश करने के लिए नहीं करते। हर कार्य करते उसमें 100% लगाते हैं, तभी उसमें रिजल्ट निकल के आता है। आपको ही पता है, आप कोई कार्य करोगे, अगर आपका मन नहीं है, बेमन से कार्य कर रहे हो तो उसमें कोई रिजल्ट आएगा नहीं आएगा। तो वर्क वो करें जिससे आपको हैप्पीनेस मिलती हो, जिससे आपको सेटिस्फैक्शन मिलता हो, तभी आपका माइंड दिल और दिमाग से मजबूत होगा। मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति हमेशा लोगों को मोटिवेट करते रहते हैं। उनकी सबसे बड़ी आदत है, जो रूप मानसिक रूप से मजबूत लोग होते हैं ना, उनके पास दूसरे लोग बैठने आते हैं, दूसरे लोग बातें करने आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि वो दूसरे लोगों को मोटिवेट करते रहते हैं। और वो दूसरे लोगों को मोटिवेट क्यों करते हैं पता है आपको? वो दूसरे लोगों को मोटिवेट करते हैं अपने आप को मोटिवेट होने के लिए। उनकी एक विशेषता होती है, वो दूसरों को मोटिवेट करते हैं, साथ साथ खुद भी मोटिवेट हो जाते हैं। तो ये उनकी सबसे बड़ी क्वालिटीज होती है। मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति दुख में घबराते नहीं, सुख में उछलते नहीं।
ध्यान रखना, मानसिक रूप से जो मजबूत व्यक्ति होता है ना, उसकी सबसे बड़ी क्वालिटी ये होती है वह सुख और दुख दोनों में बराबर अपनी परिस्थिति रखते हैं। दुख आए तो रोते नहीं है, दुख आए तो चिल्लाते नहीं है, दुख आए तो धैर्य से काम लेते हैं और सुख में डोल नहीं पीटते, उछलते नहीं हैं, सुख में भी बराबर रहते हैं। उनको पता है कि लाइफ चल रही है, सुख भी आएगा दुख भी आएगा। इस दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसके जीवन में सिर्फ सुख हो या फिर जिसके जीवन में सिर्फ दुख हो, ऐसा कोई इंसान नहीं है। इसलिए उनको सब पता है कि सुख भी आएगा दुख भी आएगा, लेकिन दोनों परिस्थिति में हमें समान रहना है। मानसिक रूप से व्यक्ति हमेशा शांत रहते हैं, वो ज़्यादा उछल कूद नहीं करते, वो शांति से अपना कार्य करते हैं। अधिकतर लोगों को देखना, जो मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति हैं, जो सफल व्यक्ति हैं, वो हमेशा शांत रहना पसंद करते हैं। वो बोलते कम और सुनते ज़्यादा हैं। वो लोगों की बातें ज़्यादा सुनते हैं और बोलते कम हैं। मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति खुद का ख्याल रखते हैं। उनको पता है कि खुद का ख्याल नहीं रखेंगे ना तो फिर क्या होगा, दिल दिमाग में बीमारी बैठ जाएगी, शरीर में बीमारी बैठ जाएगी और कुछ भी नहीं कर पाएंगे। वो अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखते हैं, वो अपने दिल दिमाग का बहुत ध्यान रखते हैं, तो वो अपना खुद का ख्याल रखते हैं। तो मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति में ये क्वालिटीज़ पाई जाती है। इसीलिए मानसिक रूप से मजबूत व्यक्ति ना सुख में टूटते हैं ना दुख में टूटते हैं, वो दोनों परिस्थिति में समान रहते हैं और मजबूत रहते हैं।